हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे ही होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मेथी से methi matar malai की recipe. ये एकदम हम ढाबा स्टाइल बनाकर तैयार करेंगे। तो ये मैंने मेथी ली है, ये एक बंच मेथी ली मैंने, और उसके बाद मैंने इसको इस तरह से पत्ते पत्ते इसके तोड़ लिए हैं, ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसको क्या करेंगे, अच्छे से धो लेंगे ताकि जितने भी इसकी डस्ट वगैरह है वो सारी निकल जाए। तो बहुत बढ़िया से धोएं, मेथी में भी काफ़ी डस्ट होती है। तो चलिए मैं इसको एक बार धो लेती हूँ। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आइए फटाफट मैं इसको एक बार अच्छे से धो लेती हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से धो लिया है, और अब हम इसका क्या करेंगे, एकदम बढ़िया से बारीक से बारीक काट कर इसको हम तैयार करेंगे। तो ये मैंने चॉपिंग बोर्ड ले लिया है, और चॉपिंग बोर्ड के ऊपर हम इसको अच्छे से काट कर तैयार करते हैं। तो मैं थोड़ा सा ही देखिए पत्तियाँ ले रही हूँ इस तरह से, और इसको बिल्कुल महीन जितना बारीक हो सके उतना बारीक काट कर इसको हम तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरह से देख रहे हैं। तो इसको हम इस तरह से पूरी मेथी को फटाफट काट कर तैयार करेंगे। तो मैं इसे एक बार काट लेती हूँ, फिर मिलती हूँ। तो ये देखिए हमने सारी मेथी को काट कर तैयार कर लिया है। ये देखिए कितनी बारीक काट कर मैंने तैयार की है। इसे हम साइड करते हैं। और ये देखिए ये मैंने एक कटोरी मटर ली है, अगर देखा जाए तो एक पाव मटर है। अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई में ये मैंने दो से तीन चम्मच तेल डाला है, और तेल को हमें हल्का सा गर्म होने देना है। तो ये तेल हमारा गर्म है, तो अब हम इसमें डालेंगे ये तीन काली मिर्च और दो लौंग। इनको हम बहुत कम तेल के साथ और बहुत कम मसालों के साथ पकाएंगे। कम मसाला मतलब कि बहुत तेज़ मसाले नहीं डालेंगे, हल्के मसाले डालेंगे। तो बस हमारे जो खड़े मसाले वो तड़क गए। तो इसमें एक रफली कटा हुआ मैंने प्याज ऐड किया है। बिल्कुल रफली काटना है, इसको बारीक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और इसको हल्का सा फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो हमारा प्याज हो गया है, हमें इसको इतना ही फ्राई करना है। तो अब इसमें रफली कटे हुए दो मीडियम साइज़ के टमाटर ऐड कर रहे हैं, साथ ही आधा चम्मच नमक। नमक ऐड करने से जो हमारे ये टमाटर हैं ये फटाफट सॉफ्ट हो जाएंगे। तो टमाटरों को हमने नमक के साथ थोड़ा मिक्स कर लिया है, और इसमें ऐड कर रहे हैं एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा कटा हुआ, इसको भी चला लिया है। तो बस अब हम इसे ढक देंगे, और जब तक हमारे जो ये टमाटर सॉफ्ट होंगे तब तक हम इसे पकाएंगे।
जब तक आइए हम अपनी आगे की तैयारी करते हैं तो टमाटर पक रहे हैं। तो ये मैंने पैन लिया है, इसमें जो मटर थे ना, ये हरी मटर मैंने ली है। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मैंने ऐड कर लिए और साथ ही मैंने आधा चम्मच नमक ऐड किया है और थोड़ा सा पानी। हम इसको दूसरी साइड गैस पर उबलने के लिए धर देंगे। जब तक हमारी ये मटर सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हमें मटर को पका लेना है। तो आइए मटर एक साइड पक रही है, तब तक हम चेक कर लेते हैं हमारे टमाटर जो हैं वो सॉफ्ट हुए या नहीं। तो ये देखिए टमाटरों को पकते हुए दो से ढाई मिनट हो गए हैं और ये देखिए जो टमाटर हैं एकदम बढ़िया से ही हमारे जो टमाटर हैं ये सॉफ्ट हो चुके हैं। इस तरह से इसको मैं थोड़ा सा मैश कर दिया, चमचे की मदद से चला दिया। और टमाटर को अब हम जो मतलब टमाटर का जो जितना भी हमारे मसाला है इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये एकदम अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए जो हमारा मसाला है ये ठंडा हो चुका है और अब हम इसे एक जार में डालकर हम इसका एक बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लेंगे। जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छा बिल्कुल पेस्ट बनाकर तैयार करें। तो ये मैं सारा मसाला जार में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। तो ये देखिए मैं जार में डाल लिया और अब मैं इसको पीस लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने वही सेम कढ़ाई ली है, इसमें फिर से मैंने दो से तीन चम्मच तेल डाला है। देखिए बहुत ज़्यादा तेल मैंने नहीं इस्तेमाल किया है। इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच जीरा। जीरे को हम थोड़ा सा तड़का लेते हैं। जीरा हमारा तड़क गया है तो इसमें एक चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इन मसालों को हम थोड़ा सा चला देते हैं ताकि जो हमारे मसाले हैं ये जले ना। इनको हम थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए चलाते हुए इस तरह से इनको हम भून लेंगे। मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमारी कटी कटी हुई मेथी रखी हुई थी ना, इसको हम इसमें ऐड कर लेते हैं। और अब हम मेथी को क्या करेंगे, अच्छे से इसको हम भून लेंगे। तो इस तरह से पहले इसको हम अच्छे से मिक्स करते हैं मसाले के साथ। और आप एक चीज़ ध्यान रखें, मेथी को इस तरह से अगर मसाले के साथ जैसे हम पहले भून लेंगे, पका लेंगे, तो जो हमारी मेथी का ये जो कड़वापन है ना, ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। अब इसमें नमक स्वाद के अनुसार ऐड करें। नमक डालते वक्त याद रखें, आपने जब मसाला हमने तैयार किया है उसमें भी नमक ऐड किया है तो उस हिसाब से ही नमक डालें। और मेथी को इस तरह से भून लेंगे तो मेथी का जो कड़वापन है वो बिल्कुल ही चला जाएगा। तो अब हम इसे ढककर जब तक हमारी मेथी अच्छे से पक ना जाए तब तक हमें इसे पकाना है। तो मेथी को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं और हमने मेथी को बीच बीच में चलाया भी है, तो आप भी याद रखें इसको चलाना भी है। तो हमारी एकदम बढ़िया से ये मेथी बनकर तैयार हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने वो प्यूरी बना के रखी थी ना, पेस्ट बनाया था मसाला वाला, तो वो हम इसमें ऐड कर लेते हैं सारा। और इसके साथ अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। ये एकदम इतना टेस्टी बनकर तैयार होगा ना, ये आपका methi matar malai ढाबे की तरह, बिल्कुल जैसे ढाबे में बनता है ना, बिल्कुल वैसे। लेकिन अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अब हमने ये जो मटर उबाल कर रखी थी, इसमें हमने इसको वो भी ऐड कर लिया है।
और अब हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमारी मेथी भी पकी हुई है, हमारी मटर भी पकी हुई है, मसाला भी पका हुआ है, तो हमें बहुत टाइम इसको पकाने में नहीं लगेगा। तो इसको हमने ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया और अब हम इसमें ऐड करेंगे घर की मलाई। ये मैंने घर की मलाई ली है, देखिए कितनी गाढ़ी जमी हुई है। आप चाहें तो जो मार्केट में फ्रेश क्रीम आती है ना, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने बिल्कुल फ्रेश मलाई ली है घर की और इसको भी हम इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, ये एकदम बढ़िया सी बनकर तैयार होती है और फटाफट बनती है, कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। आप एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो अब हम इसे ढक देते हैं और ढक कर बहुत ज़्यादा देर नहीं, सिर्फ एक दो मिनट पकाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि हर चीज़ हमारी पकी हुई है पहले से। तो दो मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए मलाई के साथ भी। और ये देखिए एकदम बढ़िया सी हमारी रिच सी सब्जी बनकर तैयार हुई है। ये देखिए कितनी बढ़िया बनी है। अब इसमें हम कुछ आखिरी एक या दो मसाले ऐड करते हैं, जिसमें आधा चम्मच गरम मसाला और ये रोस्टेड कस्तूरी मेथी। मैंने इसको रोस्ट कर लिया, उसके बाद मैंने इसको क्रश कर लिया हाथ की मदद से ही था, और इसमें अब मैंने डाल लिया है। कस्तूरी मेथी से तो खुशबू वैसे ही आपको पता है बहुत अच्छी आती है, तो इसे ज़रूर ऐड करें। और इनको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और हमारी एकदम बढ़िया सी मेथी मलाई मटर की सब्जी बनकर तैयार है और ये फटाफट बन जाती है। और इसे आप अब किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, मिस्सी रोटी, नान रोटी, जिसके साथ आपका मन हो उसके साथ अब इसे खाएं। बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत बहुत पसंद आने वाली है। तो ये देखिए मैं इसे आपको एक बार सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने इसे सर्व किया है और ये लग रही है एकदम बढ़िया सी ना, टेस्टी सी। तो आप भी इसे एक बार अपने घर में ज़रूर बनाकर देखिएगा, ये फटाफट बन जाएगी। और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे, कोई भी वीडियो मिस ना हो। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.